नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
madhyapradesh विधानसभा चुनाव में मिली हार पर कांग्रेस में मंथन जारी है। अटकलें ये भी चल रही है कि हार की जिम्मेदारी लेते हुए कमलनाथ पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे सकते हैं। इससे पहले कमलनाथ ने मंगलवार को पार्टी के सभी हारे और जीते कैंडिडेट से वन टू वन चर्चा की। भोपाल में प्रदेश कार्यालय में चली इस बैठक में हार की समीक्षा की गई। इस राय शुमारी के बाद वे दिल्ली में पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। कमलनाथ ने कहा, मुझे कुछ विधायकों ने बताया कि उन्हें अपने गांव से सिर्फ 50 वोट मिले हैं। ये कैसे हो सकता है? जिसको पहले से परिणाम पता था उसने एग्जिट पोल बनवाया होगा। एग्जिट पोल तो हमेशा माहौल बनाने के लिए था। कांग्रेस नेताओं के ईवीएम हैक होने के दावे पर वे बोले, सभी की बात सुन लूं फिर किसी फैसले पर आना सही होगा। आप भी जानते हैं कि क्या माहौल था, मुझसे नहीं पब्लिक से पूछिए। उधर बिहार के बक्सर में मध्य प्रदेश समेत 3 राज्यों के चुनाव नतीजों पर राजद प्रमुख लालू यादव ने कहा, कांग्रेस कमजोर नहीं हुई, मध्य प्रदेश कांग्रेस के कुछ नेताओं में कमी रही, इसलिए वो हारे। बैठक के बाद दिग्विजय सिंह ने ईवीएम को लेकर कहा, हमने बटन दबा दिया और पता नहीं चला कि वोट कहां गया। मूल बात यह है कि जिस मशीन में चिप लगी है उसके हैक होने की संभावना होती है। दिग्विजय सिंह ने खाचरोद नागदा के भाजपा प्रत्याशी तेज बहादुर सिंह चौहान की जीत पर संदेह जताया है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर 2 तस्वीरें पोस्ट करते हुए लिखा, लाल बैकग्राउंड में भाजपा कार्यकर्ता लिख रहे हैं कि खाचरोद विधानसभा चुनाव में किसे कितने वोट गिरे, कौन कितने वोट से जीत रहा है। महत्वपूर्ण यह है कि यह पोस्ट काउंटिंग से 2 दिन पहले यानी 1 दिसंबर को दी गई थी। नतीजे के बाद की तस्वीर से मिलान कर लें। वहीं मंगलवार सुबह दिग्विजय सिंह की पत्नी अमृता ने फेसबुक पर पोस्ट किया, उसी को जीने का हक है जो इस जमाने में इधर का लगता रहे और उधर का हो जाए।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।